कलयुग अब कितना बाकी है? नंबर एक, कलयुग के बारे में महाभारत ग्रंथ में महर्षि वेदव्यास ने भविष्यवाणी की थी कि इस युग में मनुष्यों में वर्ण और आश्रम संबंधी प्रवृत्ति नहीं होगी, वेदों का पालन करने वाले नहीं रह जाएंगे, यहाँ तक कि विवाह को धर्म नहीं माना जाएगा। इस युग में धर्म का लोप होगा और बुराइयां बढ़ती जाएंगी। नंबर दो, पुराणों में कलयुग के अंतिम चरण में भगवान श्री विष्णु द्वारा मानव अवतार लेने की भविष्यवाणी की गई है। उनके इस अवतार को कल्कि अवतार कहा गया है, जो कि श्वेत अश्व पर सवार होंगे। पुराणों के अनुसार अभी कलयुग को शुरू हुए कुछ हजार वर्ष ही व्यतीत हो चुके हैं, जबकि यह युग चार लाख बत्तीस हजार मानव वर्षों का है। नंबर तीन, विद्वानों का मत है कि अब तक कलयुग के तीन हजार एक सौ दो प्लस दो हजार बाईस बराबर पाँच हजार एक सौ चौबीस वर्ष बीत चुके हैं। चार चार लाख बत्तीस हजार में से पाँच हजार एक सौ चौबीस घटाने पर चार लाख छब्बीस हजार आठ सौ सड़सठ वर्ष शेष रह जाते हैं। यानी कलयुग की अभी बहुत ही अवधि बाकी है। कलयुग का अभी प्रथम चरण ही चल रहा है। हालांकि अभी भी जनमानस में कल्कि अवतार की पूजा, आरती और प्रार्थना होती है। नंबर चार, इस युग में धर्म का लोप होगा और बुराइयां बढ़ती जाएंगी। इस युग में पृथ्वी पर मनुष्यों में श्रेष्ठ और कोई प्राणी नहीं होगा। देव, दानव, यक्ष, गंधर्व इत्यादि पृथ्वी पर वास नहीं करते, अपितु इंसान ही अपने कर्मों के अनुसार इनके रूप में जीवन जीते हैं। इसलिए जब कोई व्यक्ति अच्छे कर्म करता है या जिंदगियां बचाता है तो उसे देवता कहा जाता है। वहीं बुराइयां में लिप्त रहता है, अहंकारी व पापाचारी होता है तो उसे राक्षस बता दिया जाता है। नंबर पाँच, महाभारत में महर्षि वेदव्यास ने कलयुग के बारे में हजारों वर्ष पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी। महर्षि के अनुसार इस युग में मनुष्यों में वर्ण और आश्रम संबंधी प्रवृत्ति नहीं होगी, वेदों का पालन करने वाले नहीं रह जाएंगे, यहाँ तक कि विवाह को भी धर्म नहीं माना जाएगा, शिष्य गुरु के अधीन रह जाएंगे। ज्यों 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 घोर कलयुग आएगा त्यों त्यों ब्राह्मण संस्कार शून्य हो जाएंगे तथा राजा राजा लोग भी क्षुद्रतुल्य हो जाएंगे। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक करें इस चैनल को और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।